Good morning class third. कैसे हो बेटा सब? आपको पता है बेटा आपके एग्ज़ाम्स आ रहे हैं, तो आपने अभी से आप शुरू कर दो अपनी स्टडी करना। थोड़ा थोड़ा करोगे तभी आप एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स लो सकोगे बेटा। आज मैं आपको हिंदी ग्रामर का अपठित गद्यांश बेटा, जैसे हम इंग्लिश में अनसीन पैसेज करते हैं ना, उसी तरह हम हिंदी में इसको क्या कहते हैं, अपठित गद्यांश करवाने जा रही हूँ। इसमें क्या होता है बेटा, आपको एक पैरा दिया होगा, देन उसके बाद आपसे इसके इसी पैरे में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इसका आंसर क्या है। तो आपने सबसे पहले ये पैरा पढ़ना है, जो आपको गद्यांश दिया हुआ है, ये पैरा दिया हुआ है, इसको आपने रीड करना है। उसके बाद फिर जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है फिर उसका आंसर इस गद्यांश में से आपने ढूंढ के बताना है। ठीक है, जैसे अब इसमें बोला है उन्होंने, नीचे दिए गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क्या बोल रहा है कि जो नीचे गद्यांश ये वाला दिया हुआ है इसमें इसको पढ़ो और इसके जो प्रश्न पूछे हुए हैं उसके बारे में बताओ। अब आओ चलो शुरू करते हैं हम इसको रीड करना। रोहित अपने माता पिता के साथ चंडीगढ़ में रहता था। घर में उसकी बड़ी बहन और दादी भी थी। बूढ़ी होने के कारण दादी कहीं आ जा आ नहीं पाती थी। रोहित अपनी दादी से बहुत प्यार करता था। दादी उसे नई नई कहानियाँ सुनाती थी। रोहित दादी को अपने स्कूल और मोहल्ले की बातें बताता। वह दादी को रेडियो और टेलीविज़न पर सुने समाचार भी सुनाता, इसलिए सब उसे क्या कहते थे, दादी का रेडियो कहते थे, इसलिए सब उसे दादी का रेडियो कहते थे। ठीक है बेटा, आपने एग्ज़ाम में जब आएगा आपको तो आपने वन एक या दो बार ही आपने ये गद्यांश को अच्छे से रीड करना है, समझना है इसमें क्या क्या है। उसके बाद फिर आपने इसके क्या करने हैं, प्रश्न करने हैं जो इन्होंने पूछे हैं। जैसे रोहित कहाँ रहता था, तो हमने पढ़ा पीछे, देखो बेटा रोहित कहाँ रहता था, फर्स्ट लाइन ही है, रोहित अपने माता पिता के साथ चंडीगढ़ में रहता था। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, दादी कहीं जा आ क्यों नहीं पाती थी? आपने ये भी रीड किया बेटा, इसमें आप ढूंढो कि क्यों नहीं जा पाती थी, कहाँ पे था, कहाँ पे था। देखो ये देखो बहन बड़ी थी, ये देखो बूढ़ी होने के कारण दादी कहीं जा आ नहीं पाती थी। अब पूछा ना क्यों नहीं जा आ पाती थी, क्यों, क्या था वो, बूढ़ी होने के कारण। क्या अब दादी क्या हो गई थी, बूढ़ी हो गई थी, जिसके कारण वो कहीं आ जा नहीं पाती थी। सब रोहित को क्या कहते थे, क्या कहते थे बेटा, ये हमने लास्ट लाइन में पढ़ा है, दादी का रेडियो। क्या कहते थे, दादी का रेडियो। सब रोहित को दादी का रेडियो कहते थे। ठीक है, फिर उसके बाद है लिंग बदलो। अब लिंग बदलो भी बेटा इसमें ही है, जैसे माता पिता, दादा, दादी, भाई, बहन। तो ये बच्चों आपका क्या था? अपठित गद्यांश, जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में इसको हम क्या कहते हैं? अनसीन पैसेज, या हिंदी में इसको क्या कहते हैं? अपठित गद्यांश। ठीक है, तो आपने ये अच्छे से अपनी कॉपी में लिखना है। पहले आपने गद्यांश लिखना है, फिर नेक्स्ट पेज पे आपने इसके बेटा प्रश्न उत्तर लिखने हैं। इसके नीचे ही नहीं शुरू करना है, नेक्स्ट पेज पे आपने सुंदर सुंदर लिखना है। और इसी तरह आपको पेपर में कोई ऐसा गद्यांश आ जाएगा तो आपने उसमें से क्वेश्चन जो प्रश्न दिए होंगे उसके आपने उत्तर इस गद्यांश में से ऐसे ढूंढने हैं। ठीक है बेटा।